नमस्कार, welcome to my channel. आपका मेरे किचन में स्वागत है। आज मैं जो न्यू रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ वह है चिल्ला। तो आज हम राजगीरे के आटे का चिल्ला बनाएंगे जो कि खाने में बड़ा ही टेस्टी होगा और हेल्थ वाइज भी बड़ा ही अच्छा है। तो बनाते हैं चिल्ला और देखते हैं क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। तो यह आटा है, राजगीरा आटा, जिसे रामदाना आटा भी कहते हैं। ये 500 ग्राम्स मैंने आटा लिया है, जो कि हम अधिकतर व्रत वगैरह में यूज़ करते हैं। तो ये एक बाउल आटा है, दही है, गाजर है, एक बारीक कटी हुई गाजर ली है, टमाटर, एक बारीक कटा हुआ टमाटर है, प्याज और हरी मिर्च है, एक एक बारीक कटा हुआ, और धनिया है, लाल मिर्च पाउडर, नमक, चाट मसाला। सबसे पहले बाउल में हमने आटा डाल लिया है। अब इसमें गाजर डालेंगे, प्याज, हरी मिर्च, टमाटर, नमक आप अपनी इच्छा अनुसार डाल सकते हैं, लाल मिर्च पाउडर दो बड़े चम्मच इसे स्पाइसी बनाने के लिए, चाट मसाला एक चम्मच, अच्छे से मिक्स कर दिया है, हरा धनिया, दही डाला है। तो यह है एक कटोरी दही मैंने इसमें डाल दिया है। अब थोड़ा पानी डाल देंगे। तो एक कटोरी के लगभग पानी है। तो बिल्कुल इसकी जो कंसिस्टेंसी होगी वह बिल्कुल चिल्ले जैसी होगी। ये देखिए, अब इसे ढककर पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं। पाँच मिनट बाद हमने गैस पर एक फ्राई पैन लिया है, उसमें एक चम्मच तेल डाला है और एक चम्मच हमने बैटर का डाल लिया है। अब इसे अच्छे से स्पैटुला की मदद से चारों तरफ फैला देंगे इस तरीके से। अब इसे अच्छे से एक तरफ से ब्राउन होने देना है। देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है, सभी सब्जियां अच्छे से दिख रही हैं। आप चाहें तो इसमें शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं बारीक काट कर। अभी अच्छे से सिक चुका है, अब इसे पलट देते हैं। तो ये देखिए एकदम ब्राउन है और अच्छे से इसकी सिकाई भी हो चुकी है। इसी तरीके से पलट के हमने दोनों साइड से इन्हें क्रिस्पी ब्राउन कर लिया है। ये देखिए, ये अगले साइड से हमने इसे देखा।
अच्छे से चारों ओर से दबा लीजिए, इसकी सिकाई करनी ज़रूरी है जिससे कि आटा कच्चा ना रहे और सभी सब्जियां जो इसके अंदर है बारीक कटी हुई भी अच्छे से पक जाए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी आप चैनल के पेज पर जाकर सब्सक्राइब के बटन को ज़रूर क्लिक कीजिए। इसे मैंने प्लेट में निकाल दिया है। इसी तरीके से वन बाय वन हम चिल्ले बना लेंगे। और आप चाहें तो इसे हरे धनिए की चटनी के साथ या इमली की चटनी के साथ या सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बड़े ही टेस्टी बनेंगे और आपको खाने में बड़े ही पसंद आएंगे। अगर यह रेसिपी आपको पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।